हेलो दोस्तों, and study YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। लास्ट क्लास में हम लोग UP police hindi के क्लास को देख रहे थे, ठीक है। UP police hindi का क्लास यहाँ पे देखा जा रहा था और इसमें हम लोगों ने जो एक आध चैप्टर यहाँ पे देख चुके हैं, जिसमें हम पिछले जो क्लास देखे थे तो इसमें हम देखे थे संधि, ठीक है। संधि के कितने आपके जो है यहाँ पे टाइप होते हैं, किस टाइप के आपके क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन के माध्यम से हमने क्या देखा था वहाँ पे आ, जो है यहाँ पे कॉन्सेप्ट को भी सीखे थे और क्वेश्चन किस तरह के एग्जाम में पूछता है, प्रीवियस ईयर का ही क्वेश्चन वहाँ पे देखकर हम लोग देख रहे थे, ठीक है। इसी तरह से आज हमारा जो क्लास होगा देखेंगे हमारा hindi का विराम चिन्ह से रिलेटेड हमारा क्लास होगा, ठीक है। विराम चिन्ह ये आपके एग्जाम के लिए काफी ज्यादा ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। तो हम, हमने यहाँ पे विराम चिन्ह लेने की जो है कोशिश किया कि आज की क्लास में हम विराम चिन्ह के बारे में देखेंगे और विराम चिन्ह में किस तरह से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं और क्या-क्या इसमें जो है इंपॉर्टेंट आपके क्वेश्चन के लिए हो सकता है, इस चीज को हम यहाँ पे जो है एक एक करके आज देखेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं चैनल पर आप लोग जो है नए होंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, अपने यार दोस्तों को भी शेयर करिए, ठीक है। कोई भी अगर आपको डाउट है किसी भी जो है यहाँ पे क्वेश्चन को, तो उसके हिसाब से आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। ये था, हम आज देखेंगे इसका विराम चिन्ह में। अब देखिए विराम चिन्ह में सबसे पहले कि जो विराम शब्द होता है, विराम शब्द, तो इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है। विराम शब्द का अगर हम यहाँ पे कहें शाब्दिक अर्थ, ठीक है, शाब्दिक अर्थ क्या होता है, इसका शाब्दिक अर्थ इसका ये होता है कि ठहराव, ठीक है। विराम मतलब रुकना, इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है यहाँ पे अगर देखें ये होता है ठहराव, ठीक है, ठहराव होता है, ठीक है। मतलब क्या होगा यहाँ पे, एक व्यक्ति अपनी बात कहने के लिए, उसे समझने के लिए, किसी कथन पर बल देने के लिए कहा, कही, मतलब मान लीजिए कोई व्यक्ति कोई बात कह रहा है तो इसको इसको जैसे क्या है कि इसको बात कहने के लिए, उसे सम, समझाने के लिए, किसी कथन पर बल देने के लिए कहीं समय के लिए लिए कोई भी अधिक समय के लिए ठहरता है तो भाषा लिखित रूप में उक्त ठहरने के स्थान पर जो निश्चित संकेत चिन्ह लगाए जाते हैं उसे क्या कहते हैं, विराम चिन्ह, ठीक है, विराम चिन्ह उसी को कहते हैं, समझ रहे हैं यहाँ पे। अब देखिए इसको अगर हम यहाँ पे उदाहरण के मान जो है अगर उदाहरण के मद्देनजर देखें यहाँ पे तो क्या होगा आपको, जैसे देखिए रोको, रोको मत, ठीक है, रोको मत जाने दो, ठीक है, तो रोको मत जाने दो, ये आपका अगर यहाँ पे जो वाक्य है यहाँ पे रोको मत जाने दो, तो देखिए यहाँ पे एक जो है आपका ये होता है आपका विराम चिन्ह लग, यहाँ पे लगता है, ठीक है। तो पहला में रोको मत जाने दो, दूसरा अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें तो दूसरा आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे, दूसरा हो जाएगा आपका कि रोको मत जाने दो, ठीक है। तो दोनों शब्द में आपका क्या है यहाँ पे चिन्ह के रोको मत यहाँ पे, ठीक है, और जाने दो, तो दोनों में क्या होगा यहाँ पे, दोनों में आपका अलग अलग विराम चिन्ह लगा, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, ठीक है। कहने का संदेश दो, दोनों में क्या है, रोको मत जाने दो, ठीक है, पहले रोको मत जाने दो, रोको मत जाने दो, तो ये थोड़ा सा स्लो है, ये थोड़ा सा फास्ट है, पहले रोको मत जाने दो, तो दोनों में जो है ये जो वाक्य है ये अलग अलग है। तो ये आपका जो होगा यहाँ पे विराम चिन्ह होगा। और इसी तरह के चिन्ह को हम यहाँ पे देखेंगे जो एग्जाम में पूछा गया है कि इस चिन्ह को क्या कहते हैं, ठीक है। तो और उसके बाद से आपके अर्ध विराम क्या होता है, पूर्ण विराम क्या होता है, उप विराम क्या होता है, प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पे जो है ये आपका क्या होता है, ठीक है। तो इसको हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपका ये सेंटेंस था कि रोको मत जाने दो और रोको मत जाने दो, ठीक है, रोको मत जाने दो, ये आपका सेंटेंस होगा, ये यहाँ पे ये होगा, ठीक है। तो ये सब सारा था यहाँ पे था। अब यहाँ आपको बता रहे थे कि ये आपका क्या है, प्रश्नवाचक चिन्ह है यहाँ पे, ठीक है। पूर्ण विराम क्या होता है, पूर्ण विराम का चिन्ह ये होता है, ठीक है। इसी तरह से निर्देशन चिन्ह क्या होता है, Vivaran Chinh क्या होता है, त्रुटि बोधक चिन्ह क्या क्या होता है, ठीक है, पदलोप चिन्ह क्या होते हैं, ठीक है। जैसे त्रुटि बोधक में अगर मान लीजिए कहीं हम गलती कर देते हैं कोई वाक्य में, तो इस तरह से बीच में लगा के और यहाँ पे हम क्या करते हैं, लिख देते हैं, तो ये आपका क्या कहलाता है, त्रुटि बोधक चिन्ह कहलाता है। तो इसी तरह से चिन्ह जो जितने भी सारे एग्जाम में पूछा है उसको देखेंगे, इंपॉर्टेंट जो भी आपके एग्जाम में पूछा है उसी को देखेंगे, ठीक है। उसी चिन्ह तो बहुत ज्यादा है लेकिन इंपॉर्टेंट ही हम देखेंगे, ठीक है। तो देख लेते हैं यहाँ पे क्वेश्चन के, आपको क्वेश्चन के माध्यम से। सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो दिया गया है कि जो योजक चिन्ह है, ठीक है, यहाँ पे है ये आपका है कि योजक चिन्ह का सही उदाहरण कौन सा है, ठीक है। वो योजक चिन्ह का सही उदाहरण क्या है, उत्तर प्रदेश कांस्टेबल प्रथम पाली में पूछा गया, योजक चिन्ह का सही उदाहरण क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखें कि अगर देखें कि यहाँ पर दिया है कि शिवजी और शिवेश भाई बहन है, योजक चिन्ह, ठीक है। तो योजक चिन्ह में क्या होता है आपका, अगर आप देखें कि दो संटी दो शब्द को यहाँ पे अगर मिलाएं तो वहां पे क्या होता है, जैसे देखिए ये अब दिया गया भाई बहन, ठीक है, तो भाई बहन, तो इसके बीच में जो भी आपका चिन्ह लगा है यहाँ पे, तो ये आपका क्या कहलाएगा, योजक चिन्ह कहलाएगा, ठीक है। ये जो है आपका ये कहलाएगा आपका योजक चिन्ह, ठीक है। तो यही आपका होता है योजक चिन्ह, इसी तरह के इसको कहते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए इसके और हो जाएगा माता पिता, ठीक है, माता पिता, तो ये भी आपका यहाँ इसमें क्या लगता है, योजक चिन्ह, ये वाला जो है, ठीक है। उसी तरह से इस तरह से ये अब दिखा दे रहे हैं, ठीक है। इसी तरह से और भी सारा आपका आपका ले लीजिए, जैसे सुख दुख, ठीक है, सुख दुख, तो इसमें ये आपका लगता है सुख दुख, ठीक है। तो ये ये भी आपका क्या है यहाँ पे, ये हो जाएगा योजक चिन्ह, ठीक है। तो यही आपका जो है योजक चिन्ह के यहाँ पे जो है इसी तरह से इसको दिखाते हैं, दो शब्दों के बीच में जो आपका चिन्ह लगाया जाता है ये आपका होता है योजक चिन्ह, समझ रहे हैं, यहाँ तक समझ में आया, ठीक है। तो इसमें अगर आप देखें योजक चिन्ह का सही उदाहरण क्या है, तो ये ऑप्शन नंबर अगर ए को देखें तो ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए क्वेश्चन पूछा गया 2019 में प्रथम पाली में, ठीक है। तो यहाँ तक समझ में आया योजक चिन्ह क्या होता है, योजक चिन्ह से जुड़े आपके जो भी आपके यहाँ पे क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखें, अगला तो अगला आपका हो जाएगा यहाँ पे इनमें से किस चिन्ह का अर्थ आधा रुकना, ठीक है, आधा रुकना, ध्यान से देखें यहाँ पे इनमें से किस चिन्ह का, किस चिन्ह का, किसका जो है आधा रुकने, इसका अर्थ होगा, चिन्ह जो है आधा रुकना ये होगा, किसका होगा, द्वितीय पाली में पूछा गया था। तो क्या होगा यहाँ पे, आ, इसका मतलब होता है अर्ध विराम चिन्ह, आधा रुकने का मतलब ये होता है अर्ध विराम चिन्ह, अर्ध विराम चिन्ह, ठीक है, अर्ध विराम चिन्ह ये होता है, ठीक है, यहाँ पे। तो इसको कैसे दिखाया जाता है, इसको अगर आप ध्यान से देखें तो ये होता है यहाँ पे इस तरह से, ठीक है, ये होता है आधा रुकना, ठीक है। तो यहाँ पे देखें अगर ऑप्शन नंबर बी में तो ये आपका आंसर हो जाएगा, अर्ध विराम चिन्ह इसको कहते हैं, ठीक है। और एक होता है अल्प विराम चिन्ह, ठीक है, अल्प विराम चिन्ह, तो इसको किस तरह से दिखाया जाता है, अल्प विराम चिन्ह, ठीक है, अल्प विराम चिन्ह, ठीक है, ये आपका इस तरह से होता है, ठीक है। इसके बाद से अगर आपका देखें यहाँ पे अल्प विराम चिन्ह को, तो ये होता है पूर्ण विराम चिन्ह, ठीक है, पूर्ण विराम चिन्ह, ठीक है, पूर्ण विराम चिन्ह यहाँ पे होता है, ठीक है, ये होता है, और इसको हम इस तरह से दिखाते हैं, ठीक है। एक और जो है आपका चिन्ह होता है, इसको कहते हैं यहाँ पे विस्मयादि बोधक चिन्ह, विस्मयादि, ठीक है, विस्मयादि बोधक चिन्ह, ठीक है, विस्मयादि बोधक चिन्ह, ठीक है, विस्मयादि बोधक चिन्ह इसको कैसे कहते हैं, तो आपको पता ही है किस तरह से इसको दिखाते हैं, तो ये वाला आपका यहाँ पे होता है, ठीक है, ये वाला आपका होता है। तो ये कुछ चिन्ह थे, उम्मीद करते हैं यहाँ तक आप समझ चुके होंगे। अल्प विराम चिन्ह क्या होता है, अल्प, अल्प विराम, ये अर्ध होता है, ये अल्प होता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। पूर्ण विराम चिन्ह क्या होता है और विस्मयादि जो है बोधक चिन्ह क्या होता है, यहाँ तक आप समझ पा रहे होंगे, ठीक है। तो ये था, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए अगला यहाँ पे इसका अगला क्वेश्चन अगर देखें ध्यान से, तो ये हो जाएगा यहाँ पे कौन सा विकल्प उद्धरण चिन्ह का है, ठीक है, कौन सा विकल्प क्या है, उद्धरण चिन्ह का यहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, कौन सा विकल्प उद्धरण चिन्ह का है, अगर ध्यान से आप देखें तो यहाँ पे हो जाएगा उद्धरण चिन्ह, ठीक है, ध्यान देंगे तो उद्धरण चिन्ह में क्या हो जाएगा कि किसी के द्वारा कहे गए वचन को ज्यों का त्यों लिखने के लिए क्या होता है, उद्धरण चिन्ह को यहाँ पे जो है दर्शाया जाता है, ठीक है। और क्या होता है, इस तरह से आपका जो है यहाँ पे इसके बीच में शब्द को लिखा जाता है, ठीक है, और इसी तरह से इसको दिखाया जाता है उद्धरण चिन्ह को, ठीक है, उद्धरण चिन्ह। और यह क्या होता है कि किसी भी व्यक्ति को जो बात है, ठीक है, उसके जो वचन है उसके ज्यों का त्यों लिखने के लिए उद्धरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा यहाँ पे, इसका जो हो जाएगा, अगर देखें, सॉरी, यहाँ पे क्या होता है उद्धरण चिन्ह, तो यहाँ पे हो जाएगा तीसरे का ए होगा, ठीक है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे ये शब्द है, ठीक है, पद्मश्री श्रीमती श्यामा चोना, यहाँ पे हो जाएगा आपका श्यामा चोना, ठीक है। तो ये आपका देखिए यहाँ पे आपका शब्द यहाँ पे दिया गया चिन्ह को, तो ये आपका यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। तो ये था उद्धरण चिन्ह के बारे में, जितने भी सारे चिन्ह आपके एग्जाम में पूछा गया उसको आगे करके हम देख लेंगे यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद भी कोई अगर आपको मन में डाउट है तो उसके लिए भी कमेंट करें, ठीक है। ये है आपका यहाँ पे ठीक है, कि किसी के द्वारा कहे गए वचन का ज्यों को त्यों लिखने के लिए क्या कहा जाता है, उद्धरण चिन्ह। देखिए यहाँ पे आपको फिर से आ गए ये क्वेश्चन रिपीट, इसी तरह से क्वेश्चन आपको पूछेगा। एक, एक बार अगर आप जान गए कि उद्धरण चिन्ह क्या होता है, उद्धरण चिन्ह क्या होता है, ठीक है, तो आपको इससे क्या, इसका चिन्ह क्या है कि ज्यों का त्यों कहा जाता है किसी के वचन को। अब देखिए अब उसी को होता है कि ज्यों का त्यों किसी वचन को कहा जाता है तो क्या कहा जाता है, उद्धरण चिन्ह। अब देखिए इसी को उठा के पूछ दिया गया ज्यों का त्यों किसको कहता है, उद्धरण चिन्ह को, तो उलाट के पूछेगा, ठीक है, तो आपको घबराना नहीं है। ये क्वेश्चन आपका ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद से फिर से हम नेक्स्ट जब देखेंगे, नेक्स्ट क्या होगा आपका, hindi में पूर्ण विराम का चिन्ह है, ठीक है, hindi में पूर्ण विराम का चिन्ह क्या है, इसको यहाँ पे देखेंगे तो पूर्ण विराम, पूर्ण विराम को देखें तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है, पूर्ण विराम यहाँ पे होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, पूर्ण विराम ये इसका यहाँ पे आपका हो जाएगा, इस तरह से होता है। और अगला क्या होता है आपका, अगला होता है आपको विस्मयादि, विस्मयादि बोधक, ठीक है, विस्मयादि बोधक चिन्ह, ठीक है, विस्मयादि बोधक चिन्ह क्या होगा, ये होगा आपका ये, ठीक है। उसके बाद होता है पूर्ण, पूर्ण विराम चिन्ह, पूर्ण विराम चिन्ह, ठीक है, पूर्ण विराम चिन्ह क्या होगा, ये हो जाएगा आपको ये वाला, ठीक है। उसके बाद से आपको नेक्स्ट हो जाएगा यहाँ पे प्रश्नवाचक, अभी बताएं आपको इस तरह से होता है। उसके बाद से होता है उद्धरण चिन्ह में, तो उद्धरण चिन्ह में इस तरह से आपको दिखाया जाता है, ठीक है। तो इस तरह को याद करेंगे, हर क्वेश्चन में हम जो है सबको यहाँ बता देंगे, ठीक है, और आप यहाँ पे आसानी से इसको याद कर सकते हैं। इसके बाद से फिर से है, देखिए यहाँ पे है कि नेताजी ने कहा था, देखिए ध्यान से यहाँ पे देखिए उद्धरण चिन्ह का ही यहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछ दिया गया है कि नेताजी ने कहा था तुम मुझे खून दो और मैं तुम्हें क्या दूंगा, आजादी दूंगा। देखिए यहाँ पे ये चिन्ह, ये वाला, ये वाला देखिए यहाँ पे चिन्ह है, इसको क्या कहेंगे, उद्धरण चिन्ह, ठीक है। पूर्ण विराम चिन्ह इसका क्या है यहाँ पे, ये वाला इस तरह से होता है, ठीक है। और पूर्ण विराम चिन्ह यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये वाला अगर मैं इससे बात करूं तो ये पूरा इस तरह से होता है, ठीक है, ये वाला आपका यहाँ पे इस तरह से होता है। अल्प विराम चिन्ह, तो अल्प विराम चिन्ह क्या होता है, ये वाला होता है, ठीक है। और प्रश्नवाचक चिन्ह ये आपका ये वाला होता है, ठीक है। तो समझ रहे हैं यहाँ पे, इसी यहीं से आपका क्वेश्चन घुमा फिरा क्वेश्चन पूछेगा। आप देख लीजिएगा जब भी आपका विराम चिन्ह से क्वेश्चन आएगा तो यहीं से आपका घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है, घुमा फिरा के इसी तरह से क्वेश्चन आपको पूछेगा, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो होगा यहाँ पे, hindi में अल्प विराम का चिन्ह है। देखिए फिर घुमा के पूछा यहीं पे क्वेश्चन, hindi में अल्प विराम का चिन्ह आप बताइए खुद से कितना होगा, तो अल्प विराम का चिन्ह अभी देखें यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आंसर हो जाएगा, अल्प विराम का चिन्ह ये आपका हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका हो जाएगा। अब इसके बाद से जो आपका हो जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें अगर, तो इसके लिए देखिए आप यहाँ, ये भी क्वेश्चन आपका अच्छा ही होगा मुझे लगता है। देखिए वाक्य में समाप्त करने के लिए जिसका प्रयोग किया जाता है, देखिए समाप्त करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, पूर्ण विराम, ठीक है, पूर्ण विराम का यहाँ पे किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर यहाँ पे हो जाएगा, पूर्ण विराम, अल्प विराम, पूर्ण विराम, ठीक है। और एक होता है आपका इसको Vivaran Chinh, विवरण चिन्ह का मतलब ये वाला चिन्ह होता है, ठीक है, ये वाला। और उपविराम, उपविराम क्या होता है यहाँ पे, ये जो होता है एक, इसको कहते हैं उपविराम, और इसका जो होता है ये लगभग मुझे लगता है इस तरह से होता है, ठीक है। ये वाला केवल ये होता है, ठीक है, याद रखेंगे यही होता है, एकदम क्लियर है हमारा। उपविराम को इस तरह से दिखाया जाता है और अल्प विराम को इस तरह से दिखाया जाता है और पूर्ण विराम को हम जो है इस तरह दिखाते हैं, और ये विवरण चिन्ह का होता है, ठीक है, समझ रहे हैं यहाँ तक। अगर आपको समझ में नहीं आया तो एक बार हम और लिख देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो एक बार हम और इस यहाँ पे लिख देते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये जो आपका हो जाएगा अल्प विराम, अल्प विराम के लिए क्या होता है, अगर मान लीजिए कोष्टक में है तो इस तरह से लिखिएगा। पूर्ण विराम के लिए क्या हो जाएगा, ये वाला होता है, ठीक है। विवरण चिन्ह के लिए क्या होगा, ये वाला आपका होता है, ठीक है। और उपविराम के लिए आपका ये वाला होता है, ठीक है। यहाँ तो समझ में आया। तो ये सब सारे आपके चिन्ह थे, सब आपके जो है इंपॉर्टेंट ही चिन्ह आपके हैं, ठीक है। एग्जाम में देखिए पूछा गया। तो एक क्वेश्चन अगर आप देखें कि यहाँ पे आ, समाप्त करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो यहाँ पे हम पूर्ण विराम के लिए उपयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर बीस का आंसर होगा। लेकिन आप देखिए तो एक क्वेश्चन हम चार क्वेश्चन सीखे, इसको भी सीखे, इसको भी सीखे, इसको भी सीखे, तीन और एक चार, ठीक है। तो इस तरह से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला देखिए यहाँ पे अगला हो जाएगा प्रश्नवाचक चिन्ह का नाम है, इस मतलब जो भी आपका चिन्ह पूछा है तो कह रहा है कि इसका जो है नाम क्या होगा, ठीक है। तो ध्यान से देखिए आप इसका क्या नाम होगा, प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। इसका जो है प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पे हो जाएगा। पूर्ण विराम अभी देखें, पूर्ण विराम क्या हो जाएगा, ये वाला आपका होगा, ठीक है। प्रश्नवाचक चिन्ह आपको जो दिया गया ये होला, अल्प विराम आपका, सॉरी ये नहीं होगा, अल्प विराम आपका क्या होगा, अल्प विराम अभी देखें हम आपका ये वाला होगा। और योजक चिन्ह, योजक चिन्ह क्या होता है, अगर दो शब्द होते हैं उसमें इस तरह से जोड़ा जाता है, ये आपका योजक चिन्ह होता है, ठीक है, समझ रहे हैं। ये काफी अच्छा यहाँ पे चैप्टर होने वाला है और आप एक एक करके यहाँ पे देखिए, आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये सब होगा। योजक चिन्ह के लिए देखिए फिर से आपको पूछ दिया गया यहाँ पे योजक चिन्ह में क्या होगा आपका, यहाँ पे योजक चिन्ह ये वाला होता है, ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा, ठीक है, योजक चिन्ह। अब देखिए इसके बाद से हम फिर से यहाँ पे देखेंगे योजक चिन्ह हो गया ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। अब देखिए अगला ये देखिए, अब देखिए आप खुद ही बताइए इसका क्या आंसर होगा, ठीक है, खुद ही बताइए इसका आंसर क्या होगा, ये वाला, ठीक है, विस्मयादि बोधक चिन्ह। उम्मीद करते हैं आप इसका बता चुके होंगे, विस्मयादि बोधक चिन्ह, ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी होगा, ठीक है। अब इसके बाद से आप जो क्वेश्चन होगा खुद से आप बताइएगा। देखिए उपविराम का चिन्ह क्या है आप बताइए, उपविराम अभी हम आपको बताएं उपविराम का चिन्ह क्या होगा इसमें, ठीक है। इसका जो है क्वेश्चन का आप चाहें तो आंसर देकर बताइएगा कि उपविराम का चिन्ह क्या होगा, ठीक है। इस क्वेश्चन का आरंभ आप बताइएगा उपविराम, ठीक है। और इसी के साथ साथ एक और जो हम बता दे रहे हैं आपको, उपविराम तो आप बताएंगे बताएंगे, उसके बाद से विवरण का भी बताइएगा, अभी बताएं हम विवरण, विवरण चिन्ह का जो है किस तरह से दिखाया जाता है विवरण का, ठीक है, इसको भी बताइएगा और इसको बताइएगा आंसर जो है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखें तो मिश्रित तथा संयुक्त वाक्यों को विरोध का भाव प्रकट करने के लिए किस विराम चिन्ह का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका हो जाएगा इस तरह के जो मिश्रित आपके होते हैं तो इसको क्या किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे जो आपके हो जाएंगे इस तरह क्वेश्चन को अगर देखें तो हम क्वेश्चन कहीं देखे हैं, क्वेश्चन किस तरह से होगा आपका, दूसरा नंबर क्वेश्चन यहाँ पे अर्ध विराम का उपयोग किया जाता है, ठीक है। अगर यहाँ पे देखें ऑप्शन नंबर डी का, इसमें क्या किया जाता है तो अर्ध विराम का उपयोग किया जाता है, मिश्रित तथा संयुक्त वाक्यों को विरोध भाव प्रकट करने के लिए अर्ध विराम, ठीक है। और अर्ध विराम को किस तरह से यहाँ पे दिखाया जाता है, योजक हो जाएगा, और अर्ध विराम को आपको इस तरह से दिखाया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन हम देखें तो इस तरह से होता है। उपविराम को अभी हम आपको बताए थे, उपविराम को किस तरह से दिखाया जाता है, ये वाला दिखाया जाता है। और कोष्ठक को किस तरह से दिखाया जाता है, कोष्ठक को इस कई तरह के कोष्ठक होते हैं, एक ये कोष्ठक होता है, एक आपका ये बड़ा वाला कोष्ठक होता है, एक आपका मझिला वाला कोष्ठक होता है। इस तरह से अगर आप ध्यान दिए होंगे, मतलब ये वाला, ठीक है, मझिला कोष्ठक, ये छोटा कोष्ठक, ये बड़ा कोष्ठक, ठीक है। इसके बाद से योजक चिन्ह है, ये इस तरह से दिखाया जाता है। दो शब्द है, मान लीजिए यहाँ पे कोई शब्द यहाँ पे जैसे ले लेते हैं पिता, ठीक है, यहाँ पे ये माता, तो माता पिता के बीच में जो लगेगा ये क्या होगा आपका, योजक चिन्ह होगा, ठीक है, योजक चिन्ह। तो ये आपको इस तरह से चिन्ह होते हैं, ठीक है। अब देखिए अगला होगा आपका, अगला क्या होगा यहाँ पे, अगला होगा उपविराम का प्रयोग इनमें से किस वाक्य में हुआ है, उपविराम, ठीक है। तो उपविराम किस तरह से होता है अभी आपको बताया यहाँ पे, ठीक है। आ, मिश्र बंधु यहाँ पे जो है तीन है, गणेश बिहारी, श्याम सुंदर, सुखदेव और बिहारी, ठीक है। तो उपविराम मतलब यहाँ पे अगर आप देखें ऑप्शन नंबर बी को यहाँ पे ध्यान से, तो मिश्र बंधु तीन है, गणेश बिहारी, श्याम बिहारी और सुखदेव बिहारी, ठीक है। तो ये आपका इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसमें आपका उपयोग किया जाता है, उपयोग किया गया उपविराम का, ठीक है। इसके बाद से देखें यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन हमारा, सॉरी यही लास्ट क्वेश्चन था हमारा, ठीक है, यहाँ तक क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर था। तो ये हमारा कुछ यहाँ पे अगर आप देखें ध्यान से तो ये हमारा क्या था, ये था आज हमारा विराम चिन्ह, ठीक है, विराम चिन्ह था। और उम्मीद करते हैं आपको ये क्लास अच्छा लगा होगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है, और वीडियो को लाइक करें, ठीक है, और अपने यार दोस्तों को भी शेयर करें, ठीक है। तो ये था हमारा विराम चिन्ह। अब इसके बाद हम नेक्स्ट जो है नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।